Asia Cup के कार्यक्रम में कोई बदलाव नहीं। आयोजन स्थल में बदलाव की खबरों के बीच श्रीलंका क्रिकेट सीईओ tournament के मेजबान Pakistan Cricket Board नाखुश एशियाई क्रिकेट परिषद को पत्र लिखकर बैठक की मांग की। खराब मौसम से बचने के लिए Hambantota में स्थानांतरित किया जाना चाहिए। यह निर्णय लिया गया है कि Colombo में होने वाले मैच आगे बढ़ाए जाएंगे। Tournament का Sri Lanka चरण बारिश से बुरी तरह प्रभावित, पिछले कुछ दिनों से आयोजकों के लिए विचार विमर्श का विषय रहा है। मंगलवार की सुबह भाग लेने वाली टीमों को आयोजन स्थल को Colombo से दक्षिण में Hambantota में स्थानांतरित करने की योजना के बारे में सचेत किया गया था, लेकिन कुछ ही घंटों में निर्णय उलट दिया गया। यह सिर्फ अफवाह थी, हमने शेड्यूल में कोई बदलाव नहीं किया है, श्रीलंका क्रिकेट के सीईओ एशले डी सिल्वा ने कहा। अभी Colombo में मौसम ठीक है। पांच Super Four मैच, जिसमें 10 सितंबर को भारत Pakistan का आमना सामना और 17 सितंबर को फाइनल शामिल है, Colombo के प्रेमदासा स्टेडियम में खेले जाने हैं। अब यह निर्णय लिया गया है कि भारत Pakistan मैच और फाइनल के लिए एक आरक्षित दिन होगा। एशियाई क्रिकेट परिषद ACC प्रबंधन स्तर पर योजनाओं में तेजी से बदलाव tournament के मेजबान Pakistan Cricket Board को पसंद नहीं आया है। कोई यह समझ सकता है कि उन्होंने ACC को पत्र लिखकर शेड्यूलिंग मुद्दे पर चर्चा के लिए एक आम सभा की बैठक बुलाने के लिए कहा है। UAE के खिलाड़ी की थकान के कारण गिरावट आई। भारत द्वारा Pakistan की यात्रा करने से इनकार करने के बाद tournament hybrid model में खेला जा रहा है, जिसमें पांच मैच Pakistan में और बाकी Sri Lanka में होंगे। PCB UAE को तटस्थ स्थल बनाने के पक्ष में था। मामला चर्चा में आया, लेकिन फिर से चर्चा में आ गया। सभी पूर्ण सदस्य, मीडिया अधिकार धारक और in-stadia अधिकार धारक शुरू में Pakistan में पूरे tournament की मेजबानी करने के लिए प्रतिबद्ध होने से झिझक रहे थे। यह अनिच्छा देश में व्याप्त सुरक्षा और आर्थिक स्थिति से संबंधित चिंताओं से उपजी है, ACC अध्यक्ष Jay Shah ने कहा। ACC अध्यक्ष के रूप में मैं एक व्यवहार्य और पारस्परिक रूप से सहमत समाधान खोजने के लिए प्रतिबद्ध था। इस उद्देश्य से मैंने ACC प्रबंधन के सहयोग से PCB द्वारा प्रस्तावित hybrid model को स्वीकार कर लिया था। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि PCB के नेतृत्व में कई बदलाव हुए और इसके परिणाम स्वरूप कुछ आगे पीछे की बातचीत हुई, विशेष रूप से कर छूट और मैचों के लिए बीमा जैसे महत्वपूर्ण पहलुओं के संबंध में।
शाह ने कहा कि UAE कोई व्यवहार्य विकल्प नहीं है। Asia Cup 2022 संस्करण टी ट्वेंटी प्रारूप में संयुक्त अरब अमीरात में खेला गया था। इस बात पर जोर देना जरूरी है कि टी ट्वेंटी टूर्नामेंट की गतिशीलता की तुलना सीधे तौर पर 100 ओवर के एक दिवसीय प्रारूप से नहीं की जा सकती। इस संदर्भ में ACC सदस्यों को अपनी अपनी उच्च प्रदर्शन वाली टीमों से फीडबैक प्राप्त हुआ, जिसमें सितंबर में संयुक्त अरब अमीरात में एक दिवसीय मैच खेलने के बारे में चिंता व्यक्त की गई। इस तरह के कार्यक्रम से संभावित रूप से खिलाड़ियों को थकान हो सकती है और चोटों का खतरा बढ़ सकता है, खासकर सबसे महत्वपूर्ण आईसीसी क्रिकेट विश्व कप से ठीक पहले।